अगर आप जेनियू के छात्र हैं या फिर इस विश्व विद्याले को लेकर जानकारी रखना चाहते हैं तो ये खबर आपके लिए है दरसल ज्वाहर लाल नहरू विश्व विद्याले यानि कि जेनियू परिशासर ने कई अहम पैसले लिए हैं जानकारी के अनुसार ने नियूमों में परिसर में धर्णा देने पर छात्रों पर अब 20,000 रुपय का जुर्माना लगाया जाएगा अगर कैंप immersion कोई चात्र हिंसा करता है तो उसका दाखिलार रध किया जा सकता है या पर 30,000 रुपय का जुर्माना लगाया जा सकता है जेनू के छात्रों के लिए जारी इस दस पेज के अनुशासन के नियम और उचित आचरण में विरोध परदैशन और जाल साजी जैसे कई कारों के लिए सजा निर्धारित की गई है और यही नहीं अनुशासन का उलंगन करने संबंधि जार्श परक्रिया का जिक्र भी इसमें विस्तार से किया गया है दस्तवेज के अनुसार ये सभी नियम तीन फरवरी से लागू माने जाएंगे बता दे कि ये नियम विश्व विद्याले में BBC की एक विवादित डॉकुमेंटरी दिखाये जाने को लेकर हुए विरोध परदशनों के बाद लागू किये गए है ये मामला काफी दिनों तक मीडिया की सुर्खियों में बना था और इसे लेकर कैमपस में जड़ब भी हुई थी नए नियम सम्मंधी दस्तावेज में कहा गया था कि इसे कारेकारी परिशद ने मंजूरी दी है ये परिशद जुआहर लाल नहरू विश्व विद्याले का निड़ने लेने वाला सुर्वच निकाय है बेरहाल कारेकारी परिशद के सदस्यों ने PTI भाषा को बताया कि इस मामले को एक अतिरिक्ट अजंटा सामगरी के रूप में लाया गया था और उसमें ये उलेख्य किया गया था कि ये दस्तावेज आदालत के मामलों के लिए सैयार किया गया है जोहर लाल नहरू विश्व विद्याले में अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशद के सच्चिव विकार पटेल ने इन नए नियूमों को तुगलिक की परमान कहा है और वही इन नए नियूमों पर जेनियू की कुलपती शांती श्रीफ डी पंडित की तरब से अभी किसी तरह की कोई पर्तिकी दिया सामने नहीं आई है